Hey guys, welcome to banking one on tips और मेरा नाम है विक्रमादित्य और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि किस तरह से आप जो चेक आपका है, कोई भी चेक अगर गुम हो गया है या फिर चुरा लिया है किसी ने, तो उसे कैसे स्टॉप करा सकते हैं। मतलब उस चेक को स्टॉप कर देंगे आप तो उस चेक से कोई भी पैसे निकाल नहीं पाएगा, कोई भी ट्रांसफ़र नहीं कर पाएगा, मतलब कहीं पे भी वो चेक चलेगा नहीं, वो एकदम निष्क्रिय हो जाएगा वो चेक। तो ये कैसे करना है, इसके लिए ये फॉर्म आता है। अब ये फॉर्म कैसे भरना है चलिए देखते हैं। तो चेक का पेमेंट स्टॉप करना है, उसके लिए फॉर्म भरना है आपको। यहाँ पे सबसे पहले आपका होम ब्रांच आएगा, होम ब्रांच का नाम आ गया, अकाउंट नंबर आपका यहाँ पे आ जाएगा। फिर उसके बाद date of birth, mobile number वगैरह लिख दें यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे वो तारीख लिखेंगे आप, जिस तारीख को आप ये एप्लीकेशन कर रहे हो, ये बहुत ज़रूरी है चेक स्टॉप करते समय। तो यहाँ पे डेट लिख देंगे आप। उसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बहुत सारे क्लिक किए हैं, ये मैंने पुराने वीडियो के लिए क्लिक किए थे, तो ये ये इसको आप भूल जाइए। आपको यहाँ पे देखिए सोलह नंबर पे stop the payment of cheque number, यहाँ पे इसको टिक करने का है। Stop the payment of cheque number, जो चेक आपका गुम हो गया या चोरी हो गया या फिर जिसका भी आपको पेमेंट स्टॉप करना है, उसका चेक नंबर आपको यहाँ पे लिखना है। जो छः डिजिट का चेक नंबर होता है वो यहाँ पे लिख दिया, ठीक है, ये लिख देंगे। उसके बाद आपका जो अकाउंट में सिग्नेचर है वो आपको यहाँ पे करने का है, आपका पूरा नाम और आपका एड्रेस यहाँ पे देने का है और ये आपको बैंक में जमा कर देने का है। तो आपने देखा कि किस तरह से चेक स्टॉप कर सकते हो आप बैंक में जाके। वैसे ये चीज़ आप योनो ऐप के थ्रू भी कर सकते हो। योनो ऐप बड़ी ऐप जो है या फिर योनो लाइट ऐप, दोनों के थ्रू कर सकते हो। तो और मैसेज भी करके भी आप कर सकते हो। बट ये तरीका जो मैंने आपको बता दिया सिंपल तरीका है अगर आपको श्योर होना है तो। तो इसके लिए आपको बैंक में तो जाना पड़ेगा, मगर फिर भी ये मल्टीपर्पज़ फॉर्म है तो ये फॉर्म फिल करके आप बैंक में दे सकते हैं, है ना। तो फिर आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।